सारे जहां से अच्छा हिंदो से ता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हम बुल बुले है इसके ये गुल सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा परवत वो सबसे उचा हम साया आसमा का परवत वो सबसे उचा हम साया आसमा का वो संतरी हमारा वो पासवा हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा गोदी में खेलती है जिसके हजारों नदिया गोदी में खेलती है जिसकी हजारों नदिया गुर्शन है जिसके दम से रश के जिना हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना हिंदी है हम हिंदी है हम हिंदी है हम भतन है हिंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हंदो सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हम बुल्बुले है इसके ये गुल्चिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा सारे जहां से अच्छा सारे जहां से अच्छा सारे जहां से अच्छा जह हिंद तो मैं अपने मुंसिफान से पूछना चाहूंगी कि आपको हमारे गुलुकारों का ये गुरुप सॉंग कैसा लगा भई बहुत ही बहतरीन सिंगिंग हुई है और इस गुरुप सॉंग में हमारे सारे कि सारे गुलुकार जो है वो बहुत ही बड़ीया परफॉमंस किये हैं और सब लोगों ने बहुत दिल से गाया है क्योंकि ये हिंदुस्तान के लिए है और हिंदुस्तान के लिए जनाब अलमा इखबाल साहब ने जो ये कलाम लिखे हैं मैं समझता हूँ कि इतनी सादगी के साथ इतनी बड़ी बड़ी बाते उन्होंने लिखी हैं और हिंदुस्तान का एक सर जो है वो इतना उचा कर दिया है इस खुबसूरत नगमे से तो मैं डिफिनिटली इनके इसके जो ये राइटर साहब है अलमा इकबाल साहब को भी सलाम करता हूँ कि उन्होंने हिंदुस्तान के लिए इतना खुबसूरत जो है वो बीख लिखा ये जितने भी आज हमारे गुलुकार हैं उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि इसमें मुसल्मान कितने हैं हिंदु कितने हैं इसाई कितने हैं सब का जजबा एक जैसा था and that is India that is India the great India और इसलिए जितने भी नंबर होंगे गाने का मज़ा और लुट्फ और जो नैशनल फर्वर है उसको मद्य नजर देखते हुए आप सब को नंबर बराबर मिलें